आज चोटे पर्दी की चोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी जानकारी रखने वाला भी हर एक शक्स अभीनेत्री शिवांगी जोशी के बारे में बखो भी जानता है और भला जाने भी क्यों न यहीं तो वो अधकारा है चिन्हों ने भले ही छोटे मोटे शो से अपने करियर की शुरुवात की लेकिन आज ये रिश्टा क्या कहलाता है सीरियल से ये मेन लीड नायरा के किरदार को निभा कर सभी की चहेती आक्ट्रिस बन गई है लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि काफी कम समय में सफलता की बुलंदियों को चुने वाली अभिनित्री शुवांगे जोशी ने अपने कब तक के करियर में कितने सीरियल और मूवी इसमें काम किया है और किस सीरियल से इन्हें खास पहचान दिलाई है तो अगर आप भी अभिनित्री शुवांगे जोशी के बहुत बड़े फैन हैं और ये ही सब बाते चानना चाते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंति तक बने रहेगा और साते साथ इस खुब सूरत अभिनित्री के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले छोटे परदे का जाना माना नाम बन गई अभिनित्री शुवांगे जोशी ने अपना पहला कदब रखा था साल 2013 में आये सीरियल परवरिश कुछ खटी कुछ मीठी से जिसमें इन्होंने एक गेस्ट अप्यरेंस भूमी का निभाई थी लेकिन इस सीरियल के दुरांत बाद ही इन्हें खेलती है जिंदगी आँख मिचोली में काम करने का मौका मिला जिसमें ये निशा के किरदार को परदे पर खुबसूरती से पेश कुरती हुई नसराई थी इसे किरदार को इन्होंने इतनी खुबसूरती से परदे पर उतारा कि इन्हें कलर्स की पॉपुलर शो बेंतिहा में आयत का सपोर्टिंग रोल निभाने का मौका मिला इस सीरियल में सपोर्टिंग रोल करने के बाद इनके महनत एक दिन रंग लाई कि इन्हें बेगुसराई सीरियल में पूनम ठाकुर की मुख्य भूमिका को परदे पर उतारने का मौका दिया गया जो कि इनके करियर का पहला ऐसा किरदार था जिसमें ये मुख्य भूमिका निभाती हुई नसराई थी इसी शो में काम करने के बाद ही इने बैक टू बैक टीवी के कई सारे पॉपुलर शो में काम करने का मौका मिला जिनमें ये कभी सीरियल प्यार तुने क्या किया में जोदी का किरदान निभाती हुई दिखी तो कभी ये लव बाई चांस और ये रिष्टे हैं प्यार के में गेस्ट अपिरेंस के तोर पर अपने अदाकारी का चल्व बिखेरती हुई नसर आई अब फाइनल इनके करियर का एक ऐसा किरदार आ गया है जिसने इनके लाइफ को फर्ष से आश तक पर लाकर खड़ा कर दिया है वो किरदार है नायरा का जो कि आप सभी ये रिष्टा क्या क्या लाता है में देखी रहे हुँगे वो आपको बता दे कि आपके इस खुबसूरत अदाकारा को टीव इंडस्टी में आए हुए तकरीबन साथ या आच साल ही हुए हैं जिन्होंने अभी तक बड़े परदे परदस तक नहीं दी है इसलिए इनके कोई मूवी नहीं है अब आँ तुम्हें बात कर लेते हैं इनके करियर में चार चांद लगाने वाले सीरियल्स के बारे में तो आपको बता दे कि आपकी ये फेवरेट रैक्टर सी यू तो कई सीरियल्स में नज़रा चुकी है लेकिन इन्हें इनकी असल पहचान दिलाने वाला सीरियल साबित हुआ बेगु सराय और ये रिष्टा क्या कहलाता है जिसमें ये पूनम और नायरा बनकर सभी की चहेती बन चुकी है तो दोस्तों ये थे अभिनेत्री श्रिवांगी जोशी के ओल टीवी सीरियल्स वेल आपको इनमे से कौन सा शो इनका सबसे ज़्यादा पसंद आया है और उसमें किस काकरदार सबसे ज़्यादा पसंद आया है आप हम एंक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता सकते हैं और साथे साथ टेवी इंडरस्ट्री से जुड़िया ऐसी ही लेटस्ट खबरों के बारे में चानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले